दोस्तों आप अगर ऑनलाइन कोई क्लेम करते हो, ऑनलाइन अगर कोई आप एप्लीकेशन फिल करते हो या कुछ भी ऑनलाइन आप करते हो तो उसमें कुछ डॉक्यूमेंट की अलग अलग कंडीशन में, अलग अलग साइज़ में, अलग अलग फॉर्मेट में डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहती है। अभी दोस्तों ऐसे में क्या करें कि ज़्यादातर लोगों के पास सिस्टम्स, लैपटॉप्स अवेलेबल नहीं होते हैं, तो ऐसे में क्या दोस्तों mobile जो है सबसे बढ़िया साधन है कि mobile से जो आप अपने डॉक्यूमेंट को resize किस तरीके से कर सकते हैं। आप जिस फॉर्मेट में चाहे उस फॉर्मेट में अपने डॉक्यूमेंट को, जिस साइज़ में चाहे उस साइज़ में अपने डॉक्यूमेंट को किस तरीके से resize कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको यही सिखाने वाला हूँ। आप किसी भी डॉक्यूमेंट को, चाहे वो आपका आधार कार्ड हो, Pan Card हो, या फिर आपका वोटर आईडी कार्ड हो, या फिर आपका कोई भी डॉक्यूमेंट हो, कोई भी आपका डॉक्यूमेंट हो, उसको आप आसानी से किसी भी फॉर्मेट में और किसी भी साइज़ में कन्वर्ट कर लोगे बिना पिक्सल फटे। दोस्तों इस वीडियो में आपको यही सिखाने वाला हूं कि अपने डॉक्यूमेंट को resize किस तरीके से करें, अपने डॉक्यूमेंट को resize एंड फॉर्मेट जो चेंज करनी होती है किस तरीके से करें, चाहे वो पीडीएफ में है, जेपीजी में हो या जेपीएनजी में या पीएनजी में। दोस्तों किसी भी फॉर्मेट में आपको कन्वर्ट करना है तो आसानी से इस वीडियो देखने के बाद आप कर लो। किसी भी डॉक्यूमेंट को resize करना आपको सिखाने वाला हूँ। लाइव कोई स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं चला रहा हूँ, फोन आपके सामने मेरे हाथ में है। देखिए मैं इसमें आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से किसी भी डॉक्यूमेंट को आप resize कर सकते हो। चाहे आप पैन कार्ड बनाने के लिए photo resize कर रहे हो, चाहे आप आधार कार्ड अपडेट के लिए, जाति आय, मूल निवास या किसी भी सरकारी जॉब को अप्लाई करने के लिए अपनी जो डॉक्यूमेंट को resize करने के लिए तैयार कर रहे हो। तो ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इससे पहले आपको अपने mobile फ़ोन में, जो आपके mobile फ़ोन में प्ले स्टोर है, सिंपली उसको क्लिक कर लेना है, खोल लेना है। सिंपली खोलने के बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पे सर्च बार में आपको लिखना है इमेज कन्वर्टर। दोस्तों जैसे देखिए आप इमेज कन्वर्टर लिखेंगे तो यहाँ पर दिख रहा हूँ आपको एक एप्लीकेशन दिखेगी जिसका नाम है इमेज कन्वर्टर। सिंपली दोस्तों इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों मैं क्लिक करता हूँ, देखिए मेरे mobile फ़ोन में ये ऑलरेडी इंस्टॉल है। अगर आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं है तो आप इसको इंस्टॉल कर लें। जैसे दोस्तों मेरा ओपन का ऑप्शन आ रहा है, आपका यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा तो आप इसको इंस्टॉल कर लें। तो सिंपल दोस्तों इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे ओपन पे आप क्लिक करेंगे। ओपन पे क्लिक करने के बाद आपकी जो एप्लीकेशन इस तरीके से खुल जाएगी। अब सिंपल दोस्तों इसको आपको खोलना नहीं है, सिंपली हम इसको काट देते हैं। हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से आपको अपना photo resize करना है। सिंपल दोस्तों जो भी फोटो आपको resize करना है वो फोटो आप खींच के रख लें अपने mobile में, क्लिक करके रख लें। उसके बाद अपनी जो गैलरी है, गैलरी में आना। जैसे कि दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, जो आधार कार्ड की पिक्चर मेरे फ़ोन में पड़ी है, तो सिंपली इसको मैं पीडीएफ का मतलब फॉर्मेट में हम बनाएंगे और साथ ही इसको resize करेंगे। जैसे कि दोस्तों पैन कार्ड अगर आपने कभी बनाया हो या अप्लाई कराया हो तो उसमें पैन कार्ड में जो रिक्वायरमेंट होती है इसके आधार कार्ड की, उसकी जो पीडीएफ फॉर्मेट में रिक्वायरमेंट होती है और जो उनका साइज होता है पीडीएफ साइज़ में तीन सौ के बी का होता है। तो मैं इसको पीडीएफ में तीन सौ के बी का बनाकर आपको दिखाने वाला हूँ। तो सिंपली जैसे इसको मैं अभी कन्वर्ट करूँगा। साथ ही दोस्तों अगर आपको जो Signature है, Signature resize करने हैं तो Signature भी आपको resize करके दिखाऊंगा और दोस्तों आपको फोटो भी resize करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने फोटो किसी भी डॉक्यूमेंट को जो resize करना है उसको क्लिक करके रख लें।
उसके बाद सिंपली जो फोटो आपको resize करने हैं, जो document resize करने हैं उसको सेलेक्ट करें। अगर दो हैं तो दो को सेलेक्ट कर लें, एक में रखना चाहते हैं तो, अगर अलग अलग करना चाहते हैं तो सिंगल को सेलेक्ट करके करें। अब सिंपली देखिए जैसे मैंने कर दिया है। अब इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर शेयर का एक बटन आता है नीचे, सिंपली शेयर के बटन पर क्लिक करेंगे। शेयर के बटन पर क्लिक करने के बाद जो भी आपके mobile फ़ोन में एप्लीकेशंस होंगी वो यहाँ पर दिखेंगी जिनमें ओपन हो सकता है। तो यहाँ पर हमारा जो इमेज कन्वर्टर हमने इंस्टॉल किया था यहाँ पर दिख रहा है, आ रहा है। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद वो कुछ देर हमारे आगे देखिए लोड होगा, इस तरीके से जो इंटरफेस है आ जाएगा। अब इंटरफेस आने के बाद देखिए हमें करना क्या है। इंटरफेस आने के बाद दोस्तों ऊपर की साइड हमें देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, जिसमें एड फोटोज़, एडिट फोटो और रीनेम वाला ऑप्शन दिख रहा है। सिंपली जो बीच वाला ऑप्शन है इस पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके आगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, इसमें जो आपको क्रॉप वाला ऑप्शन दिख रहा है पहले वाले, इस पर क्लिक करना है। तो जो आपका डॉक्यूमेंट रहेगा इस तरीके से खुल जाएगा। अब दोस्तों आपको करना क्या है, इसको फिट कर लेना है। जैसा कि आप आपका आधार कार्ड आपको अच्छा दिखना चाहिए, जो भी आपका एरिया अच्छा विजिबल वाला है, जो आपका ओरिजिनल कार्ड है उसको सेलेक्ट करने के बाद इस तरीके से आप इस सही वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए आपका जो क्रॉप हो जाएगा वो। उसके बाद सेकंड वाला जो बैक साइड का इस हमारा इसका आधार कार्ड है, तो सिंपली उसको हमें थोड़ा सा फिर उसी तरीके से सेट कर लेना है। जो भी हमारा कार्ड है उस एरिया को हमें सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने सेलेक्ट कर लिया, थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए लेकिन कटना नहीं चाहिए, उस तरीके से आपको अपने डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एक राइट का ऑप्शन नीचे बटन, तो सिंपली इस पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद देखिए आपके आगे इस तरीके से आ जाएगा। अब मैं आपको दिखा दूँ, इसमें आपको यहाँ पर दिख रहा होगा दो तरीके की, यहाँ पर देखिए बिफोर और आफ्टर लिखा हुआ आ रहा है। तो जो बिफोर का मतलब दोस्तों जो पहले आपका फ़ोटो क्लिक किया था वो आपका पहले साइज़ यहाँ पे चार सौ चार सौ उनतालीस पॉइंट चार के बी का फ़ोटो था, दो इमेजेस इसमें हैं दोस्तों। बाद में आफ्टर में कितना हुआ, दो इमेज थे और दो सौ बारह पॉइंट सात के बी का हो चुका है। जैसा कि दोस्तों हमारी जो रिक्वायरमेंट है तीन सौ के बी से कम की रिक्वायरमेंट है, पी डी एफ फॉर्मेट में होना चाहिए। तो साइज़ देख लेते हैं पहले, साइज़ हमारा क्या है दो सौ बारह के बी यानी तीन सौ के बी से कम हो रहा है तो साइज़ तो ठीक है। अगर दोस्तों साइज़ बढ़ाना घटाना है तो ये जो आपको लाइन दिख रही है अगर आप इसको थोड़ा आगे करोगे ना तो इसका साइज़ कम होगा। देखिए अब एक सौ चालीस के बी का हो गया, आपको दिख रहा होगा। अगर हम थोड़ा इसको पीछे करेंगे ना तो देखिए यहाँ पर चार सौ नौ के बी का हो गया, ठीक है। इस तरीके से आपके mobile की जो रेजुलेशन है, आपके mobile के जो फोटो खींचने की पिक्सल्स है उसके ऊपर अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कितना एम बी का कितना के बी का यहाँ पर आता है बिफोर में, ठीक है। तो देखिए हम इसको रख लेते हैं, हमारा तीन सौ के बी में रिक्वायरमेंट थी तो हम इसको थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, यानी थोड़ा इसका कम कर लेते हैं, इतना भी नहीं, हम दो सौ ढाई सौ के पास रखेंगे, यानी दो सौ बीस हो गया तो थोड़ा बढ़ा लेते हैं, थोड़ा ठीक होना चाहिए। तो इस तरीके से देखिए अब दो सौ अट्ठाईस है, दो सौ अट्ठाईस होने के बाद दोस्तों हमें इसकी जो फॉर्मेट है सेलेक्ट करनी है। अब देखिए यहाँ पर दिख रहा है आपको कन्वर्ट फॉर्मेट, तो यहाँ पर फॉर्मेट काफ़ी सारी दी हुई है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा जे पी जी, यहाँ पर J P G, P D F, P N G, W E B P, G I F, J P E G, काफ़ी सारी बी एम पी, ये सारी फॉर्मेट यहाँ पर दी हुई है। अभी दोस्तों हमें करना है कि इसमें हमें पी डी एफ फॉर्मेट में रखना, सिंपली पी डी एफ में हम कर, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब हमें करना क्या है, अब हमें इसको रीनेम करना है। रीनेम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कस्टम का एक ऑप्शन आता है। कस्टम के ऑप्शन पर आने के बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जैसे कि मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ आधार पीडीएफ, आधार पीडीएफ मैंने यहाँ पर लिख लिया और उसके बाद यहाँ सेव का ऑप्शन है, सिंपल इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद हम थोड़ा नीचे की तरफ मैं आपको mobile करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर सही का ऑप्शन एक आता है, हम इसको क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपका जो यहाँ पर जो पीडीएफ थी वो तैयार हो चुकी है दो सौ अट्ठाईस पॉइंट सात के बी में, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो सेव के ऑप्शन पर क्लिक करके आप सेव कर सकते हैं। एक एडवर्टाइजमेंट चलेगी, वो एडवर्टाइजमेंट आपको देख लेनी है, उसके बाद जो आपकी जो वो सेव हो जाएगी। अगर आप इसको शेयर करना चाहते हैं तो वहीं से शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस एडवर्टाइजमेंट को हटा देता हूं पहले। अब यहाँ से आप इसको शेयर भी कर सकते हैं डायरेक्टली, अगर किसी के पास शेयर करना चाहते हैं, जो भी ब्लूटूथ से, जीमेल, व्हाट्सअप कुछ भी करना चाहते हैं, डायरेक्टली resize जो आपने करा है उसी साइज़ में ये ट्रांसफ़र होगी। तो ठीक है, इस तरीके से। अभी देखिए आपको अगर कुछ और अपना वो करना है, उसका मतलब resize करना है, मान लीजिए हमको photo resize करना है। फोटो अब अगर हम पैन कार्ड में लगाते हैं दोस्तों, तो पैन कार्ड में जो फोटो लगा साइज़ होता है वो पचास के बी से कम का मांगता है। तो उसी तरीके से हम इसको सेंड करेंगे, जो भी हमारा इमेज कन्वर्टर था उसमें सेंड करेंगे। देखिए अब सेंड हो चुका है। अब सिंपली इसमें सबसे पहले हमें यहाँ पर एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपका पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो रहता है उस तरीके से आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये थोड़ा अपना देख के कंधे वंधे जैसा कि नॉर्मल होता है पासपोर्ट साइज़, बिल्कुल ऐसा ही रखना है। करने के बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे। हाँ देखिए ओके पे क्लिक कर दी ना, आपका साइज़ भी आ रहा है यहाँ पर। बिफोर में क्या था, आफ्टर में क्या है, यहाँ नीचे दिख रहा है ना आपको एक सौ मतलब एक सौ पॉइंट यानी सौ पॉइंट तीन के बी का आ रहा है और पहले था दो सौ सात। तो हम इसको ना पचास के बी से कम का करना है, तो हम थोड़ा आगे बढ़ाएंगे। तो देखिए आगे बढ़ाएं तैंतालीस के बी का हो चुका है। साथ ही में इसकी फॉर्मेट हमें जे पी ई जी चलेगा तो जे पी ई जी हम रख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों हमें इसको रीनेम करना है, पहले रीनेम करेंगे। रीनेम का ऑप्शन ऊपर आ रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम इसको दे देंगे नाम इसका फ़ोटो फोटो, ठीक है। इसको सेव करेंगे और इसको नीचे की तरफ हम नीचे आएंगे। फॉर्मेट तो हमने सेलेक्ट कर लिया ही चाहिए, साइज़ हमारा कंफर्म यही चाहिए। उसके बाद हमें करना है क्या है, इस पर राइट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर सेव करके सेव कर सकते हैं, शेयर करना चाहते हैं शेयर कर सकते हैं। इसको मैं यूज़ कर चुका हूँ दोस्तों, काफ़ी बेहतर एप्लीकेशन मेरे को लगी और काफ़ी ज़्यादा इसका अच्छा फीडबैक और इसके फीचर हैं, आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो आप सब इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके अपना जो document resize करने का आपका काम है आप उसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो देखिए बहुत आसान तरीके से आपको मैंने समझा ही दिया है, तो इस तरीके से आप करिए और अपना जो काम है उसको कम्प्लीटली फॉर्म फिल कर सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो से आपने कुछ सीखा होगा, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी और वीडियो से आपने कुछ सीखा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, वीडियो कमेंट सेक्शन में वीडियो कैसी थी, साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें और वैल्यूएबल नॉलेजेबल वीडियोस के लिए जो आप चैनल सब्सक्राइब करोगे उससे आपका बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चलते हैं, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने आसपास साफ सफाई रखिए। बाय बाय, जय हिंद।